हेलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल ट्रेवल एनेफेक्स में उत्तर प्रदेश का चुपा हुआ एतिहास एक नगर देवगर्ड आईए जानते हैं क्या है खास भारत का उत्तर प्रदेश राजी अपने धार्विक और एतिहास एक महत्व के लिए काफी ज्यादा प्रसिद्ध है इस राजी के अधिकांश नगरो प्रदेश के कुछ ऐसे नगर जो अपने एतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व के लिए जाने जाते हैं राजी के ललित पूर जिले का देवगर्ड नगर उत्तर प्रदेश के ललित पूर जिले स्थिप देवगर्ड जासी से लगवाग 123 किलोमीटर की दूरी पर है 1974 तक यह अगर जासी जिले का भाग हुआ करता था इतिहास पर नजर डाले तो पता चलता है कि यह अगर कभी जैनों का प्रमुखधार में इस्थल रहे चुका है आपको जानकर आश्यरे होगा कि यहां जैन धर्मी से जुड़े 31 मंदिर मौजूद है देवगर्ड का किला देवगर से लेके 10 शताफिके मद्धी हुआ था इस अग्यात किले से कुछ दूरी पर दशावतार मंदिर स्थित है अपनी आकर्शक मूर्टियों और नकार शेदार संभू के लिए काफी प्रसित है अगर आप यहां जाएंगे तो किले की सहर का आनंद ले पाएंगे इस एतिहासिक धार्मिक संरचना का संबंद गुप्त काल से बताया जाता है गुप्त काल के दौरानी भव्य मंदिर का निर्मान हुआ था जो इस काल की उतक्रिष्ट वास्तुकला का साक्षी है जैसे ही मंदिर में प्रवेश करेंगे आपको पवित्र गंगा और यमुना के खुद्सूर मूर्तियां देखी जा सकती है ललित पूर जिले में इस्थे देवगर जहासी से काफी नजदीक है यहां का नजदीकी हवाई अड़ा ग्वालियर एएपोर्ट है जो यहां से 235 किलोमीटर की दूरी पर इस्थे थे आप यहां तक आने के लिए रेल मार्ग का सहारा ले सकत सकते हैं जखलोन यहां का नजदीकी रेलवे स्टेशन है इसके अलावा आप यहां सड़क मार्ग से भी पहुंच सकते हैं उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के कई शहरों में यहां तक के लिए नेमित बस सेवा उपलब है दोस्तों कैसा लगा आपको हमारा आज का वी आपको हमारा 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